So guys, क्या आपके भी फोन में same problem हो रहा है, जैसे आप car for sale download की हो या update की हो, उसके बाद जैसे आप play पे click कर रहे हो, एक add आ रहा है, game automatic back हो जा रहा है, और play ही नहीं हो रहा है, आप कितना भी try कर लिए हो, तो इस वीडियो को पूरा देख ले ना guys, मैं इस वीडियो के अंदर आ सारी चीजों को solution देने वाला हो, अगर आपके phone में 2GB, 4GB, 6GB, 3GB, कितना भी रहा में कोई दिक्कत नहीं होने वाला है, अगर आपके phone में auto back, game crash, not installed, black screen, कोई भी problem हो रहा है, तो मैं सब चीजों के इस वीडियो के अंदर solution देने वाला हो, बस अब इस वीडियो को end तक देख लोक है, तो आपको एक भी problem इसके अंदर नहीं आने वाला है, मैं लिख के दे सकता हूं, तो step by step सुनना अभी जो मैं बताने जा रहा हूं, तो guys, auto back, game crash, black screen, इन में सेगर आपको कोई भी problem आ रहा है, तो आपको सबसे पहले क्या करना है, आपको app का data और कैचे clear कर देना है, हाँ, आपको uninstall नहीं करना है, क्योंकि बहुत सारे बंदें बोलते हैं, मेरे पास उतना नेट नहीं है, मैं कहां से बार बार डाउनलोड करूँ, तो आपको data और कैचे clear करना है, ठीक है, clear करने बाद आपको जाना है, प्ले स्टोर पे, प्ले स्टोर पे जाकर सर्च करना है 1111 VPN, उस VPN को जाके सर्च करो, डाउनलोड करो, ठीक है, डाउनलोड करने के बाद उसको connect करो, connect करने के बाद क्या करना है, आपको सबसे पहले कारफोर सेल open करना है, नीचे देको setting का एक option आएगा, उसमें सब मेडिया में यह high होगा, आपको सब चीज low पे कर देना है, zero पे क य। जैसे अब 0 पे कर दो गए, zero पे करने के बाद आपको वापस आना है, ठीक है data को कर देना है, CTA को उसके बाद, य। लाधा को एक व्यूक्त and करना देदर ने देना है, उसके बेहित आपको km कहा अन कर दो, अब डाटा को य॥िक झानेको कर दो, उसमें उसके बाद ग् पंदे के फोन में 3G 4G 6G RAM रहता है और उनका Android 7 रहता है एट रहता है पता नहीं कि उनके फोन में चलता नहीं है तो मेरे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ और इजनल प्लेश्टोर के जो एप है वहासे जाकर आप डाउनलोड कर रहे हो उसके बाद बगर कोई हुआ है और झाप प्लेश्टोर के जाओ रहता है यह जचाओ कर दो एक दोगनांवर। झाल झाल